नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है।
Indian history quick revision through MCQs के इस वीडियो के अंतर्गत आज हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों को देखेंगे। बढ़ते हैं हम आज के इतिहास के प्रश्नों की ओर, और ये रहा आज का पहला प्रश्न। प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट कि बखर राजकीय घोषणाओं का एक संग्रह है और दूसरा स्टेटमेंट कि द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध की समाप्ति सलबाई की संधि से हुआ। उपयुक्त कथनों में से कौन सही है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कि केवल पहला कथन सत्य है, ऑप्शन बी केवल दूसरा कथन सत्य है, ऑप्शन सी दोनों कथन सत्य है और ऑप्शन डी इनमें से कोई भी नहीं। चलिए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी कि इनमें से कोई भी कथन सत्य नहीं है। चलिए देखते हैं इसे विस्तार के साथ। तो हुआ यूँ कि मुगलों के पतन के बाद पूरे भारत में कई उत्तराधिकारी राज्यों ने जन्म लिया और इनके बारे में स्थानीय परंपराओं के हिसाब से काफी कुछ लिखा गया। अब जैसे देखें तो मराठा इतिवृत्त क्या है? बखर, राजपूताना के ख्यात और असम के बुरंजी इसी का हिस्सा है। तो यहां पर एक बात स्पष्ट हो रही है, वह क्या कि बखर क्या है? वह मराठा इतिवृत्त है। और इन ऐतिहासिक ग्रंथों से हमें आधुनिक भारत की प्रारंभिक जो राजनीतिक उथल-पुथल हुई है उसकी जानकारी मिलती है। दूसरी बात कि सलबाई की संधि, जो सलबाई की संधि है वो 1782 ईस्वी में पेशवा और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुई थी और इसी संधि के द्वारा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की समाप्ति हुई थी और इसी संधि के कारण अंग्रेज मराठों की तरफ से 20 वर्ष तक निश्चिंत रह सके थे। चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले प्रश्न की ओर, और ये रहा अगला प्रश्न। प्रश्न है कि निम्नांकित आयोगों की गठन की सही तिथि क्रम क्या है? तो देखें तीन आयोग है। पहला मैकडोनल्ड आयोग, दूसरा प्रथम औद्योगिक आयोग और तीसरा प्रथम वित्तीय आयोग। तो आप देखिए ऑप्शन है, ऑप्शन ए क्या कर रहा है कि 1 2 3 ये क्रम है, ऑप्शन बी 2 3 1, ऑप्शन सी 2 1 3 और ऑप्शन डी 1 3 2। चलिए देखते हैं कि इसका भी सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 1 2 3। चलिए देखते हैं इसे भी विस्तार के साथ। तो 1900 ईस्वी में सर एंटनी मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग का गठन किया गया। किसने किया? लॉर्ड कर्जन ने किया। और 1901 ईस्वी में मैकडोनल्ड कमीशन ने अकाल आयुक्त के गठन की सिफारिश की। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिर आगे देखें कि लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने 1916 ईस्वी में प्रथम औद्योगिक कमीशन की नियुक्ति किससे अध्यक्षता में की? थॉमस हॉलैंड की अध्यक्षता में की। फिर उसके बाद कि प्रथम वित्तीय आयोग की जो नियुक्ति हुई कब? 1921 ईस्वी में हुई। और यह क्यों हुई? तो भारतीय उद्योगों में शुल्क पद्धति को सुरक्षित रखने के प्रश्न पर यह जो आयोग है इस आयोग को विचार करना था। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर।
यह रहा अगला प्रश्न। प्रश्न है कि भारतीय कृषि पर अंग्रेजी साम्राज्यवादी नीतियों के प्रभाव के संदर्भ में सही कथन है। देखें पहला चार कथन यहां पर। पहला कथन, एक नई बाजार अर्थव्यवस्था का निर्माण। दूसरा कथन, भूस्वामियों एवं जोतने वाले कृषकों के बीच ध्रुवीकरण। तीसरा, भूमि विहीन मजदूरों की संख्या में वृद्धि। और चौथा, ग्रामीण शिल्पकारों में बेरोजगारी। तो यहां पर सही विकल्पों का चयन करना है। चार विकल्प हैं, तो ऑप्शन ए एक दो तीन, मतलब पहला दूसरा तीसरा कथन सत्य है। ऑप्शन बी दूसरा तीसरा चौथा कथन सत्य है। ऑप्शन सी पहला और चौथा कथन सत्य है। ऑप्शन डी पहला दूसरा तीसरा और चौथा कथन सत्य है, मतलब कि चारों के चारों कथन सत्य हैं। चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, मतलब कि चारों के चारों कथन सत्य हैं। चलिए देखते हैं इसे भी विस्तार के साथ। तो अंग्रेजी साम्राज्यवादी नीतियों ने भारतीय कृषि की स्थिति को अत्यंत ही खराब कर दिया, जो यहां पर शब्द लिखा है कि उसे गर्त में पहुंचा दिया, क्योंकि कॉर्नवालिस ने जिस जमींदारी व्यवस्था को लागू किया उससे भूस्वामियों या जमींदारों एवं जो जोतने वाले कृषक हैं उनके बीच ध्रुवीकरण हो गया, मतलब वो दो भाग में बंट गए। और इंग्लैंड की फैक्ट्रियों ने, ध्यान दीजिएगा, इंग्लैंड की फैक्ट्रियों ने भारतीय कुटीर उद्योगों को बर्बाद कर दिया, जिससे ग्रामीण शिल्पकारों में बेरोजगारी बढ़ी। और फिर आगे कि कृषि एवं लघु उद्योगों के खत्म होने से जो भूमिहीन मजदूर थे उनकी संख्या में क्या हो गई, वृद्धि हुई है। तो मतलब यहां पर यह है कि यह जितने भी लक्षण यहां पर आपको दिख रहे हैं यह औपनिवेशिक नीति के परिणामों में से हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न कौन सा है। ये रहा अगला प्रश्न है कि सुमेलित कीजिए, सूची एक सूची दो। तो यहां पर देखें ए बी सी डी कौन है? ए पे अफजल खान, फिर बी शाइस्ता खान, सी मदन पंडित और डी मुल्ला हैदर। और सूची दो में देखें मराठा, मुगल, बीजापुर और गोलकुंडा। तो सुमेलित करना है सही रूप से। चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है डी, मतलब तीन दो चार एक। इसका मतलब यहां पर यह है कि जो अफजल खान है, अफजल खान कहां से? बीजापुर से। शाइस्ता खान कहां से? मुगल से। मदन पंडित कहां से? गोलकुंडा से। और मुल्ला हैदर ये कहां से? एक मराठा से। चलिए देखते हैं इसे भी विस्तार के साथ। तो बीजापुर के शासक ने अफजल खां को सेनापति बनाकर शिवाजी को पकड़ने के लिए भेजा था, लेकिन हमें यह पता है कि शिवाजी ने सोलह सौ उनसठ ईस्वी में उसकी हत्या कर दी। फिर मुगल सम्राट औरंगजेब ने अपने मामा शाइस्ता खां को शिवाजी को पकड़ने के लिए भेजा था, परंतु सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में शिवाजी ने उसे पराजित कर दिया। और फिर गोलकुंडा के शासक कुतुब शाह के समय में दो ब्राह्मण भाई, क्या नाम था उनका? मदन्ना और अकन्ना। तो इन दोनों के हाथों में समस्त सत्ता केंद्रित थी, लेकिन सोलह सौ सतासी ईस्वी में औरंगजेब के द्वारा गोलकुंडा राज्य को मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। और यह बात कही जाती है कि जब गोलकुंडा राज्य को मुगल साम्राज्य में औरंगजेब के द्वारा मिला लिया गया तो राज परिवार के लोगों ने इन दोनों भाइयों की हत्या कर दी जहर देकर। वहीं आगे कि मुल्ला हैदर मराठों की तरफ से लड़ने वाला प्रसिद्ध सरदार था। देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न यहां पर यह है कि जजमानी व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। तो दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट, महाराष्ट्र में ग्रामीण उत्पाद की अधिकतम मात्रा शिल्पियों द्वारा तैयार की जाती थी, जो कृषकों के साथ, ध्यान दीजिएगा, जो कृषकों के साथ संरक्षक सिद्धांत रिश्तों से जुड़े होते थे। मतलब ये कि शिल्पियों और कृषकों इनके बीच में कौन से सिद्धांत थे? संरक्षक सिद्धांत थे, संरक्षक सिद्धांत रिश्ता था। वही दूसरा स्टेटमेंट कि महाराष्ट्र और गुजरात में जजमानी व्यवस्था में केवल वे कार्य नहीं आते थे जो शिल्पियों द्वारा किए जाते थे तथा कृषि उत्पाद के पूरक होते थे। तो अब उपयुक्त कथनों में कौन सही है? देखें, ऑप्शन ए कि केवल पहला कथन सत्य है, ऑप्शन बी केवल दूसरा कथन सत्य है, ऑप्शन सी दोनों कथन सत्य है और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। चलिए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है कि दोनों कथन सत्य हैं। देखते हैं इसे विस्तार के साथ। तो सबसे पहली बात यह है कि महाराष्ट्र में ग्रामीण उत्पाद की अधिकतम मात्रा किसके द्वारा तैयार की जाती थी? शिल्पियों के द्वारा तैयार की जाती थी। और यह बात भी सही है कि शिल्पियों और कृषकों के मध्य अगर रिश्तों की बात करें तो यह जो संरक्षण से संबंधित जो रिश्ता है उस पर यह आधारित था। और इस जजमानी व्यवस्था के अंतर्गत केवल वे कार्य नहीं आते थे जो शिल्पियों द्वारा किए जाते थे तथा कृषि उत्पाद के पूरक होते थे, बल्कि इसके अंतर्गत अन्य कार्य भी शामिल थे या सम्मिलित थे, जैसे बर्तन का निर्माण, लौह कार्य आदि। तो इस प्रकार क्विक रिवीजन थ्रू MCQs के अंतर्गत हमने कुछ प्रश्नों पर एक नजर डाली। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.